इन्डिया अब दो पहर एक बजे आरजडी ने डेपुटी सीएम तेजस्वी अदब के आवास पर विधायक दल की बैठक बुलाई है जिसमें सभी MLA MLC को बैठक में शामिल होने को कह दिया गया है तो वहीं दूसरी तरफ BJP ने भी आज शाम चार बजे पटना में प्रदेश कार्यालाय में विधायक दल की बेहत एहम बैठक बुलाई है और इनी दो बैठको पर अब सबकी नजरे टिकी हुई है क्योंकि इसके बाद ही तैह होगा कि आगे बिहार की राजनीती में क्या होने वाला है और बिहार में आखिर क्या होने वाला है ये जानने के लिए आज की पांच बड़ी पिक्चर देख लेना बहुत ज़ादा जरूरी है अब इस पांच पिक्चर देखने के बाद आपको इस सवाल का जवाब मिल सकता है आज एक तरफ आप देखे आरज़ेडी विधायक दल की बैठक होगी तो दूसरी तरफ बीजेपी विधायक दल की भी बैठक होनी है यानि कि बिहार में बदलते सियासी हालात को देखती हुए RGD सतर खो गई है और विपरीत हालात से निपटने की तयारी में जुट गई है तो वहीं भारती जनता पार्टी आने वाले अफसर की तयारी में है तीसरी दस्वीर भी ज़रा देखिए लालु यादव ने कल पांच बार नितीश कुमार को फोन किया लेकिन नितीश कुमार ने उनका फोन ही नहीं उठाया वहीं सूत्रों के हवाले से खबर अब ये है कि नितीश को मनाने के लिए सूनिया गांधी उन्हें फोन कर सकती है अब क्या नितीश कुमार सोनिया गांधी का फोन उठाएंगे या लालू की तरह उन्हें भी नजरंदास कर देंगे ये देखना बड़ा दिल्चस्प होगा लेकिन नितीश को मनाने से पहले ही सुनिया गांधी को अपने विधायकों को मनाने की नौबत आ गई है क्योंकि सूत्रों के हवाले से जो एक बड़ी ख़बर आ रही है ये इस वक्त बिहार की एक बड़ी सियासी ख़बर है बिहार कॉंग्रेस के विधायक पार्टी छोड़ इसमें जो प्रमुख विकल्प हैं उनमें सबसे बड़ा और पहला विकल्प ये कि अब की बार विहार में NDA सरकार अब दूसरा विकल्प क्या है ये भी जरा देखिए आरजेडी गठबंदन की सरकार यहां पर बन सकती है ये दूसरा विकल्प माना जा रहा है लेकिन तीसरा विकल्प ये कि विधान सभा भंग कर दी जाए और ऐसे में फिर नया सियासी गणित बनाया जाए लेकिन इन तीन विकल्पों में अब आज की बैटकों में तैय होगा कि बिहार की राजनीती किसोर रुखकरती रिखाई दे रही है और हमारे सयोगी आरुन सिंग इस वक्त हमसे सीधे जोड़ रहे हैं आरुन बिहार की सियासत में जबर दस्त उथल पुथल मची हुई है लेकिन जो ताजी और बड़ी खबर आ रही है बिहारती ये कि क्या कॉंग्रेस भी अब तूट की कगार पर है देखें प्रशांद बड़ी बात यह है कि कॉंग्रेस ये दावा कर रही है कि उसके सारे 19 के 19 विदायक इंट्रेक्ट हैं एक साथ हैं और कल पूर्णिया में दो बजे उनके विदायक दल की बैठक बुलाई कि क्योंकि राहूल गांधी की भारत जोड़ो नया यात्रा 29 तारीक को यहां प्रवेश भी करने वाली है बिहार में तो उसकी बाबत तयारियों के लिए बुलाई गई और वो एक भी विदायक ऐसा नहीं जो टू ट्राई ये कॉंग तो इस तरह कि बिदायकों के खरित फरोक्त की बात होती है छूस ट्रेडिंग की बात लगते हैं तो सच्चाई कितनी है कौन के किसके कितने संपर्क में यह बड़ी बात है और यह तभीत होता है जब सदन के अदर बाहुमत परिक्षन होता है क्या उसकी नौबत आएगी क् नितीश कुमार पाला बदलते हैं और बीजेपी के साथ जाते हैं तो संभावता इन सब की जरूत पड़ेगी ही नहीं अपने आप में पूर बहुमत के साथ ये सरकार चल सकती है बस नितीश को फैसला लेना है बिल्कुल देखिए सबसे बड़ी बात ये है कि कौन तूटेगा और कौन जूटेगा ये इस बीच सबसे बड़ी बात ये है कि चिराक पासवान के एक भी विधायक विधान सबा में नहीं है तो साफ तोर पर समझा जा सकता है कि चिराक पासवान भले ही ये कह रहे है हो कि हम NDA में रहेंगे NDA से बाहर जाएंगे लेकिन उनका कोई विधायक नहीं है इसलिए बहुत माइने नहीं रखता है दूसरी बात यह है कि सबसे अहम किरदार जो जीतन राम माजी की पार्टी है जिनके चार विधायक हैं उनको कल RJD के तरफ से ओफर दिया गया था लालू परसा यह कहां से होगा यह अब तक साफ नहीं हो रहा है लेकिन हाँ इतना जरूर है कि सरकार में कहीं न कहीं लालू परसाद यादव क्या परिवार आने का जरूर प्रयास कर रहा है और इसको लेकर कल दोपहर के बाद से लालू यादव ने खुद कमान समाल रखा है और लगाता उनसे भी संपर्क करने की कोशिस की जा रही है तो दोनों पार्टियां जो अभी मौजूदा आज तक जो गड़ बंधन में है सरकार में नितिश कुमार रहना चाहते हैं तो वहीं लालू यादों के हाथ से सरकार ना निकल जाए इसकी भी पूरी तैयारी चल रही है अरुन चंद्रमोन बने रहे हैं आप हमारे साथ लेकिन इस वक्त बिहार की सियासत से जुड़ी एक बेहद हम और बड़ी खबर आ रही है नितिश कुमार किसी भी वक्त मुख्यमंत्री पत से स्टीफा दे सकते हैं इंडी गठ बंदन का साथ छोड़ कर अब भारती जुनता पार्टी के साथ मिलकर बिहार में सरकार बना सकते हैं सूत्रों के हवाले से खबर ये है कि 28 जनवरी को नितिश कुमार मुख्यमंत्री पत की शपत ले सकते हैं उनके साथ दो उपमुख्यमंत्रियों में से एक उपमुख्यमंत्री सुशील मुधी बीजेपी की तरफ से हो सकते हैं और ये एक एहम बात भी अलाकि सुशील मुधी ने अपने बयान में कह दिया कि क्योंकि वो राजसभा में हैं उनके मुख्यमंत्री बनने का कोई सवाल ही नहीं है लेकिन ये तमाम अटकले हैं और अभी नए फैसले लेने से पहले के सियासी बयानात हैं लेकिन तस्वीर क्या सामनी आएगी इस बीट ये बड़ी ख़बर है कि किसी भी वक्त नितिश कुमार अपने मुख्यमंत्री पत से इस्तिफा दे सकते हैं और तब क्या ये तस्वीर सामनी आएगी कि अब की बार NDA सरकार और बिहार में क्या ये एक नई सरकार का गठन होने जा रहा है अब सियासी हलचल इसी ओर इशारा करती निखाई देरी अब सरकार बनाने के लिए भारती जनता पार्टी और जेडियो के बीच किस फॉर्मुले पर सहमती बनती है ये बताने से दोनों दलों के निता परहे सर रहे हैं लेकिन ऐसे में तीन फॉर्मूले ऐसे नजर आ रहे हैं जिसमें से किसी एक पर सहमोती तो जरूर बन सकती और फॉर्मूले क्या है ये भी आप देखिए फॉर्मूला नबर वन आप पहले देखिए नितीश कुमार सी एम बन जाएं बीजेपी के दो डेपिटी सी एम हो और चार विधायक पर एक मंत्री पद मिल जाए और वहीं फॉर्मूला नबर दो ये हो सकता है कि सीम पद बीजेपी के पास रहे और नितीश को केंदर में एहम मंत्राले दे दिया जाए और लोग सभाचुनाओं में जेडियू को ज़्यादा सीट दी जाए बीजेपी की ये इच्छा हो सकती है और ये नबर दो का फॉर् लेकिन हमारे सहियोगी लगातार इस प्यास सियासी घटनकरम पर नजर बना वे अरुण भी हमारे साथ हैं और चंद्रमोहन भी लेकिन चंद्रमोहन जो सबसे खास बात ये है कॉंग्रेस की विधायकों का कोई रुख समझ में आ रहा है और जो दावा किया जा रहा है कि कॉ बजी क्या हो सकती है उनके संपर्क में कॉंग्रेस के विधायक है जो मुझे जानकारी मिली है उसके मुताबिक 10 कॉंग्रेस के विधायक बीजेपी के संपर्क में है क्योंकि अपना भविश से वो बीजेपी में देख रहा है तो साफ तोर पर समझा जा सकता है कि बिहार में जो अभी राजनित में बैटे हुए हैं कहीं न कहीं अपनी चंद्रमोहर आप बने रहेगा हमारे साथ अपनी हुए हमारे साथ